दोसी देख रहे हो सांच टीवी न्यूस पोर्टल 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय थरदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे लेलू महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों के आकाओं की नाखवणी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया, नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मे मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महुद है, किसी भी युद्व को जीतने के लिए पहल करना सबसे जादा आवश्यक है, क्योंकि इती हास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं, कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं, क्योंकि महुद है, भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े हुने का दर सता रहा होता है, वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइ दोश को नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, ना ही तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महुद है, मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नह पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान, इन आतंकवादियों, इन पत्थरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी, तो भी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच, वो किसी निर् ही नहीं तूटनी चाहिए, क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है, हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है, अरे हम ही तो बुनियाद है आंतरिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रह है, महोदे, जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए, 36 गर में 76 जवान सहीद हुए, तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, परन्तु जब जेनियू विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे, अफजल हम सर्मिंदा हैं, जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं, तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं, तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने, कि तुम एक अफजल को मारोगे, हर घर से अफजल निकलेग उठो देश के वीर जवानों, तुम सिंग बनकर दहार दो, और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो, महोदै, अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी, कि मुझे अफसोस है, अपने देश की निया इक प् हाईया देने वालो, सीमा पर लड़ा नहीं जाता, चर्कों से शोलो के आगे, रामायर पढ़ी नहीं जाती, सीमा पर गोलो के आगे, धर्ती के घोर कुहां से को, एक सूरज ही हर सकता है, क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल, एटम बम ही कर सकता है, जैहिन चैभर, आओ दे नमी आते ताजा खबरास, आप तो पहला वेखले, साड़ा यूटूब चैनल सब्सक्राइब करो, आपना यूटूब चैनल सांच टिवी